नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं महिमा और मेरे साथ आज हम हल करेंगे कार्यपत्रक छियालीस। यह कार्यपत्रक 19 October 2020 के लिए है। आज हम हिंदी विषय में पढ़ने जा रहे हैं नेताजी का चश्मा, जो कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो आज हम इसकी पुनरावृत्ति यानी कि रिवीजन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पाठ नेताजी का चश्मा। बच्चों, अब तक आप नेताजी का चश्मा पाठ से परिचित हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि आप इसे पहले पढ़ चुके हैं। अब आगे बढ़ते हुए इस पाठ के बारे में कुछ और बातें जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस पाठ के बारे में और क्या बातें दी गई हैं। इस कहानी में व्यंग्यात्मक शैली बहुत ही मार्मिक मुद्दे को उठाया गया है। यानी कि इस कहानी में व्यंग्यात्मक शैली का मतलब क्या होता है? व्यंग्यात्मक शैली का मतलब होता है समाज में जो परिस्थिति होती है उसके विरुद्ध जो बात की जाती है उसको व्यंग्यात्मक कहते हैं, यानी कि कमेंट करते हैं। तो इस कहानी में व्यंग्यात्मक शैली में बहुत ही मार्मिक मुद्दे को उठाया गया है। ये कहानी हमें सोचने को मजबूर करती है कि देशभक्ति क्या है। और आप जानते हैं देशभक्ति से लोगों का बहुत जुड़ाव होता है। तो इसमें पूछा गया है कि देशभक्ति क्या है, इसमें कौन-कौन योगदान देते हैं, क्या मैं भी देश के लिए कुछ करता हूँ या कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, आदि प्रश्न हमें इस विषय में सोचने को प्रेरित करते हैं। आपके दिमाग में भी आता होगा कि क्या हम देश के लिए कुछ करते हैं, क्या हमारा भी देश में कोई योगदान है। पाठ की भूमिका में कहा गया है, चारों ओर सीमाओं से घिरे भूभाग का नाम देश ही नहीं होता, देश बनता है। यानी कि हमारा कहते हैं कि देश की परिभाषा, यदि आपसे कोई पूछे कि देश की परिभाषा क्या होती है, तो देश की परिभाषा होती है, एक साधारण शब्दों में पूछा जाए तो देश की परिभाषा होती है कि देश की जो सीमा है उसके अंदर जितनी भी भूभाग, धरती, पानी, आकाश आता है वो सभी देश की सीमा कहलाती है। तो क्या इसी को देश कहते हैं? जी नहीं, सिर्फ इतने को ही देश नहीं कहते, यही इस पाठ में बताया गया है। तो चलिए आगे देख लेते हैं। इसमें कहा गया है कि चारों ओर सीमाओं से घिरे भूभाग को देश नहीं होता, यानी कि सिर्फ चारों ओर की सीमाओं से घिरे भूभाग, यानी भूभाग, भू मतलब होती है धरती, भाग मतलब हिस्सा, तो भूमि यानी कि चारों ओर के भूभाग का नाम ही देश नहीं होता। देश बनता है उसमें रहने वाले सभी नागरिकों, नदियों, पेड़ पौधों, वनस्पतियों, पशु पक्षियों से, और इन सबसे प्रेम करने का नाम देशभक्ति है। यानी कि देश में रहने वाले सभी लोग, यहाँ के नदियाँ, पेड़ पौधे, वनस्पति, पशु पक्षियाँ और हमारा जो एक दूसरे से प्रेम होता है, हमारा जो एक दूसरे के साथ साथ होता है, यही देशभक्ति होती है।
नेताजी का चश्मा कहानी कैप्टन चश्मे वाले के माध्यम से देश के करोड़ों नागरिकों के योगदान को रेखांकित करती है, जो इस देश के निर्माण में अपने अपने तरीके से सहयोग करते हैं। कहानी यह कहती है कि बड़े ही नहीं, बच्चे भी इसमें सहयोग करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि हम सभी देश में रहने वाला हर व्यक्ति किसी न किसी रूप में देश के लिए कोई ना कोई योगदान करता है और उसका योगदान ही उसकी देशभक्ति होती है, देश के लिए प्रेम होता है। तो कैसे होता है? क्योंकि देखिए आप लोग शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, अभी आप शिक्षित हो रहे हैं, आप बच्चे हैं, तो आप शिक्षा ग्रहण करके खुद को शिक्षित कर रहे हैं, आप खुद को शिक्षित करके भी देश में योगदान कर रहे हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग देश में शिक्षित होंगे, क्या कहा जाएगा कि यह देश शिक्षित है। तो आप क्या कर रहे हैं, अपने देश को शिक्षित बना रहे हैं, एक तरीके से आप भी देश में योगदान कर रहे हैं। तो हर व्यक्ति जो है वो किसी न किसी रूप में देश में योगदान करता है, इसलिए हर व्यक्ति देशभक्त होता है। चलिए आगे देखते हैं। उपरोक्त गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो आज के प्रश्नों को हमें पढ़ना है और उसके बाद इनके उत्तर लिखने हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, नेताजी का चश्मा पाठ आपको किस विषय में सोचने को प्रेरित करता है? यानी ये जो पाठ है नेताजी का चश्मा, ये आपको किस विषय में सोचने के लिए प्रेरित करता है? प्रश्न नंबर दो, देश किससे बनता है? प्रश्न नंबर तीन, लेखक के अनुसार देशभक्ति क्या है? और प्रश्न नंबर चार, इस कहानी के माध्यम से देश के लिए किसके योगदान की बात कही गई है? और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, आप देश के लिए क्या योगदान देना चाहेंगे? तो ये है हमारे आज के सभी प्रश्न। और इसके साथ में अंतिम में आपको एक छोटा सा संदेश दिया गया है कि कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी सीएबी संदेश। नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। आपको क्या करना है, नियमित रूप से यानी थोड़े-थोड़े समय बाद साबुन और पानी से अपने हाथों को धोते रहना है। चलिए शुरू करते हैं अब इन सभी प्रश्नों के उत्तर। तो बच्चों, आज का हमारा पहला प्रश्न है, नेताजी का चश्मा पाठ आपको किस विषय में सोचने को प्रेरित करता है? इसका उत्तर है, नेताजी का चश्मा पाठ हमें अपने देश के प्रति प्रेम व समर्पण के विषय में सोचने को प्रेरित करता है। इस पाठ में देश के प्रति प्रेम की भावना को जागृत करने का उदाहरण दिया है। प्रश्न नंबर दो, देश किससे बनता है? उत्तर है, देश बनता है उसमें रहने वाले सभी नागरिकों, नदियों, पहाड़ों, पेड़ पौधों, वनस्पतियों, पशु पक्षियों तथा उनके प्रेम से। देश सामूहिक शब्द है जिसमें उसके अंदर विद्यमान सभी सजीव और निर्जीव के सहयोग, प्रेम तथा समर्पण से देश बनता है। आज का प्रश्न नंबर तीन है, लेखक के अनुसार देशभक्ति क्या है? तो इसका उत्तर है, लेखक के अनुसार देश में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा किया जा रहा कार्य ही देशभक्ति है, क्योंकि देश के प्रत्येक व्यक्ति द्वारा किसी न किसी रूप में देश के लिए कोई न कोई योगदान दिया जाता है। लोगों का यही योगदान तथा देश प्रेम ही सही मायने में देशभक्ति है। आज का हमारा चौथा प्रश्न है, इस कहानी के माध्यम से देश के लिए किसके योगदान की बात की गई है? तो इसका उत्तर है, इस कहानी के माध्यम से देश के लिए देश के करोड़ों नागरिकों के योगदान की बात की गई है। देश का प्रत्येक नागरिक किसी न किसी रूप में देश के लिए, देश के निर्माण में अपना योगदान देता है। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, तो हमारा आज का अंतिम प्रश्न है, आप देश के लिए क्या योगदान देना चाहेंगे? उत्तर है, हमें अपने कार्य को पूरी निष्ठा व ईमानदारी से करना चाहिए। यही देश के लिए हमारा सही योगदान होगा, क्योंकि हम सभी का योगदान ही हमारे देश को मजबूत, शिक्षित व समृद्ध बनाता है। यदि हम शिक्षित होंगे तो हमारा देश शिक्षित कहलाएगा, यदि हम समृद्ध होंगे तो हमारा देश भी समृद्ध कहलाएगा। इसलिए हमें अपना काम ही ईमानदारी से करना चाहिए, वही हमारी सच्ची देशभक्ति होती है। तो बच्चों, ये हैं हमारे आज के सभी प्रश्न और उनके उत्तर। आई होप आपको समझ में आए होंगे, और यदि आपको समझ में आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। और इसके साथ हमारे सभी आंसर्स रिटर्न फॉर्म में Telegram Channel पर भी प्रोवाइड किए जाते हैं। हमारा चैनल है टेलीग्राम पे MuDita IAS WaRriors, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। आप उस लिंक को क्लिक करके हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से भी आंसर्स लिख सकते हैं। एक और बात, कुछ बच्चों की ये कंफ्यूजन रहती है कि मैडम हम आपकी वीडियो को सर्च करते हैं पर हम हमें आपका वीडियो नहीं मिलता है। तो आपको क्या करना है, वीडियो को सर्च कैसे करना है, सबसे पहले आपको वीडियो में क्लास को लिखना है। जब भी आप सर्च करें तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, class. Class 10th worksheet number 46 Hindi, class 10th worksheet number 47 Hindi. यानी कि कोई भी वीडियो आप सर्च करेंगे तो सबसे पहले आपको क्लास लिखना है, उसके बाद worksheet और सबसे लास्ट में सब्जेक्ट। अगर आप क्लास को सबसे पहले लिखते हैं तो आपको हमारी वीडियो जल्दी ही मिल जाएगी। इसके सिवा कुछ बच्चों के डाउट्स होते हैं कि हम आपको कमेंट करते हैं बट आपने हमें रिप्लाई नहीं किया। तो इसका दूसरा Solution ये है कि जब भी आप कोई भी कमेंट करते हैं तो वीडियो को कम से कम तीन मिनट तक देखेंगे और तीन मिनट तक देखने के बाद वीडियो को कमेंट करेंगे तो वो आपका कमेंट हमारे कमेंट सेक्शन में हमें नजर आएगा और हम उसका रिप्लाई करेंगे। यदि आपने तीन मिनट वीडियो के चलने से पहले ही कमेंट कर दिया तो वो कमेंट स्पैम बॉक्स में चला जाएगा, हम तक नहीं पहुंचेगा और हम आपको रिप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसलिए वीडियो को कम से कम तीन मिनट तक देखना है, उसके बाद ही कमेंट टाइप करना है ताकि कमेंट हम तक पहुंचे और हम आपको रिप्लाई कर सकें। इसके सिवा कुछ बच्चों की कंफ्यूजन रहती है कि मैम वीडियो थोड़ी सी ब्लर आ रही है। उसका जो Solution है वो बहुत ही सिंपल है। आपके यूट्यूब पे राइट हैंड साइड पे थ्री डॉट्स आएंगे, उस डॉट को क्लिक करना है।
क्वालिटी का ऑप्शन आएगा, क्वालिटी में कुछ नंबर्स लिखे होंगे, वहाँ पे हाईएस्ट नंबर आपको सेलेक्ट करना है। 440 या 360 टाइप के हाईएस्ट नंबर जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे आपकी वीडियो अपने आप ही क्लियर हो जाएगी, बिल्कुल भी ब्लर नहीं होगी। तो ये हैं आपके सभी सवालों के जवाब। फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन या डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाएं, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो फिर कमेंट सेक्शन में जाना है और कमेंट करके हमें ये भी बताना है। मैं हूं महिमा और आपसे लेती हूं विदा। जल्द मिलूंगी अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। बाय बाय बच्चों, टेक केयर।